जय श्री कृष्ण दोस्तों, welcome to SWAD SAFAR AUR ZINDAGI। आज मैं आपके साथ महाराष्ट्र की सबसे फेमस डिश पूरन पोली की रेसिपी लेके आई हूँ। ये बहुत ही टेस्टी लगती है, बहुत ही जल्दी बन जाती है और बहुत ही अच्छी वाली मैं आपके साथ टिप्स एंड ट्रिक्स शेयर करूँगी, जिससे आपकी भी पूरन पुरी पहली बार में ही एकदम परफेक्ट बन जाएगी, एकदम सॉफ्ट रहेगी और इसको एक बार बना के रख लें और आप कई दिन तक इसको खा सकते हैं। महाराष्ट्र में कुछ स्पेशल ओकेज़न में इसको ज़रूर बनाया जाता है, जैसे कि गणपति, लक्ष्मी पूजा, महालक्ष्मी पूजा, उन सब में इसको ज़रूर बनाया जाता है। बनाना बहुत ही आसान है। सबसे पहले एक कटोरी चने की दाल थी, जिसको मैंने तीन चार घंटे के लिए सोक करके रख दिया था अच्छे से धो के। अब ये हाथ से टूटने लगी है, अच्छी तरीके से भीग गई है। इसको धो लिया था मैंने और इसको अब मैं कुकर में ट्रांसफ़र कर दूँगी। आप जितनी क्वांटिटी में बनाना चाहते हैं उतनी दाल ले लें। मैं जितनी बता रही हूँ इसमें पंद्रह से सोलह पूरन पुरी अच्छी तरीके से भरी हुई बड़ी बड़ी बन के तैयार हो गई थी। अगर पतली बनाएँगे तो और ज़्यादा बन जाएगी। तो इसको मैंने लिया, इसके बाद इसमें डाला एक कटोरी दूध और इसको ढक्कन बंद करके इसकी हमको लेनी है सीटी। कम से कम चार से पाँच सीटी ले लें, जिससे जो दाल है वो अच्छी तरीके से कुक हो जाए। अब इसको बनाने का सबका अपना अपना तरीका होता है, लेकिन जिस तरीके से मैं बता रही हूँ वो बहुत ही सिंपल तरीका है। जब तक कुकर हो रहा है हम इसका आटा तैयार कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने दो कटोरी गेहूँ का आटा लिया है, इसमें एक कटोरी जितना मैं डालूँगी मैदा। अब यहाँ पर जो है मैदे के साथ थोड़ा सा नमक और इसके साथ मोयन देंगे। मोयन के लिए चार चम्मच मैंने तेल लिया है। तेल के बदले आप घी भी ले सकते हैं। अब यहाँ पे क्या है कि कुछ लोग इसको सिर्फ मैदे में बनाते हैं, कुछ लोग गेहूँ के आटे अकेले में बनाते हैं और मैंने जो किया है कि थोड़ा सा मैदा मिक्स कर दिया है गेहूँ के आटे में। तो आपकी चॉइस है, आप चाहें तो दोनों चीज़ मिक्स करके बना सकते हैं या सिर्फ गेहूँ के आटे में भी ये बहुत अच्छी बनती है। अगर थोड़ा सा मैदा मिलाते हैं तो ये बहुत अच्छे से वाइट वाइट बनती है और ये सॉफ्ट बनती है। लेकिन टोटल ऑप्शनल है, आपको जैसा करना हो वैसा करें। ऑथेंटिक जो पारंपरिक तरीका होता है ना, उसमें इसको प्योरली ना मैदे से ही बनाया जाता है, पर इतना ज़्यादा मैदा कंज्यूम करना सही नहीं है, इसलिए इसमें थोड़ा थोड़ा मैंने मिक्स कर लिया है। अभी देखिए अच्छी तरीके से मैंने मोयन दिया था और ये अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसका आटा लगाते हैं। इसका जो आटा होता है ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होता है। अच्छी तरीके से मसल मसल के आटे को लगाना है और जितना नरम आटा रहेगा आपकी पूरन पूरी उतनी ही सॉफ्ट रहेगी। तो मैंने इसको आटे को लगा दिया। इसके बाद इसको आराम से रेस्ट करने रख देंगे। कम से कम दस पंद्रह मिनट इस आटे को रेस्ट देंगे। तब तक आगे की तैयारी कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने नारियल लिया है, गीला वाला नारियल है। इसको हमको कद्दूकस करना है। इसको हम अंदर के मसाले में डालेंगे। मोटा वाला जो पोर्शन है ग्रेटर का उसे ग्रेट कर लेंगे। अगर आपके पास फ्रेश नारियल नहीं है तो जो सूखा नारियल होता है ना, डेसिकेटेड कोकोनट, आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। और आप चाहें तो पीछे का छिलका भी छील सकते हैं, पर उसकी ज़रूरत नहीं है। इसका कोई टेस्ट ख़राब नहीं होता है इस छिलके से, इनफैक्ट अच्छा ही टेस्ट आता है।
तो ये मैंने अच्छी तरीके से ग्रेट कर लिया मोटा मोटा सा इस नारियल को मैंने रखा है और ये आधा नारियल था जो मैंने इसमें लिया हुआ है। यहाँ पे कुकर ठंडा हो गया अच्छी तरीके से, मैंने इसमें चार सीटी ले ली थी और ये जो दाल है ये थोड़ी सी कुक हो गई है। एकदम हंड्रेड परसेंट कुक नहीं करनी है, बस इसको हम इस तरीके से दबाएँ तो ये हाथों में ऐसे टूटने लगे, बस इतना ही चाहिए। ऐसा करने से क्या होता है कि बाद की जो मेहनत है वो बच जाती है। चम्मच से दबा दबा के इसको बहुत ज़्यादा मैश करना है, बिल्कुल घोट देना है। तो अब क्या करेंगे, इसको चढ़ा देंगे गैस में एज it is और चम्मच से मैं इसको तोड़ती जा रही हूँ। इसके साथ मैंने ले लिया गुड़। अब जितनी क्वांटिटी में आप बना रहे हैं उतना गुड़ ले लें। मैंने एक कटोरी दाल में एक कटोरी गुड़ डाला है। गुड़ के बदले आप इसमें शक्कर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, आपकी चॉइस है, पर ये ट्रेडिशनली जो है वो गुड़ से ही बनती है और गुड़ से इसमें बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अब चम्मच से या जो मैशर होता है उससे या तो फिर झारे से इसको कंटिन्यू दबाते हुए इसको मसलना है। जो दाल है वो बिल्कुल मैश हो जानी चाहिए। इस तरीके से इसको पकाते जाएंगे और इसको फोड़ते जाएंगे। यही होता है ट्रेडिशनल जो तरीका होता है वो यही होता है। अगर आप इस तरीके से नहीं करना चाहते तो जो दाल है उसको कुकर में ही पहले फेंटनी से फेंट लें, उसके बाद चढ़ाएं। वैसे ना महाराष्ट्र में पूरन पूरी बनाने की एक मशीन भी आती है, उसमें इसको मैश किया जाता है। एक दो इलायची को कूट के मैंने इसमें डाल दिया और वो मशीन से भी यही काम होता है जो हम चम्मच से कर रहे हैं। अब जो नारियल ग्रे घिस के रखा था ना वो भी इसमें डाल दिया और नारियल का ना इसमें बहुत एक्सट्रीम लेवल का अच्छा टेस्ट आता है, तो इसको ज़रूर डालें। और अगर आपके पास ये वाला नहीं है तो सूखा भी डाल सकते हैं, पर डालें ज़रूर, इसको स्किप मत करें। तो ये देखिए मैंने इसको दबाना नहीं छोड़ा, कंटिन्यू उसको दबाती जा रही हूँ, चलाती जा रही हूँ और गुड़ के कारण इसका कलर देखिए कितना बढ़िया आ गया है, एकदम डार्क कलर का, ऑरेंज कलर का ये हो गया है। अभी अच्छे से मैश हो गया है तो मैंने इसमें क्या किया, तीन से चार चम्मच देसी घी डाला है। छोटी चम्मच है, आप घी जितना डालेंगे आपकी जो अंदर की फिलिंग है वो और ज़्यादा टेस्टी बनेगी। जितना इसमें जो मर्ज़ी हो वो डालते जाइए, इसका टेस्ट बढ़ता ही जाएगा। तो ये देखिए अच्छी तरीके से मैंने फोड़ लिया और एकदम बढ़िया कंसिस्टेंसी में इसको ले आई हूँ। अब मैंने थोड़े से ड्राई फ्रूट्स को काट के रखा हुआ है। अपनी पसंद के कोई भी ड्राई फ्रूट्स इसमें डाल सकते हैं और नहीं डालना चाहें तो कुछ भी मत डालें, सिर्फ इलायची से भी ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। लेकिन मैं डाल रही हूँ तो मैंने किशमिश, काजू, बादाम जो भी मेरे पास ड्राई फ्रूट्स हैं सबको मैंने कट कर लिया है और वो सारे के सारे इसमें डाल दूँगी। इससे और भी ज़्यादा इसका जो टेस्ट है वो इंक्रीज़ हो जाता है। तो बस इसको डाल के अच्छी तरीके से मिक्स कर लेते हैं और इसको घोटना बहुत ज़रूरी है। कुछ लोग क्या करते हैं कि छन्नी से छान छान के, जो छन्नी होती है ना सूजी छानने वाली, उससे इसको छान छान के इसको एकदम पतला करते हैं। लेकिन मैं क्या करती हूँ, थोड़ा सा दरदरा रखती हूँ। जो खड़ी दाल, पिसी दाल सब आती है ना जब खाने में, तो उसका टेस्ट और ज़्यादा बढ़ के आता है। तो अगर आपको वैसा पीसना है छन्नी से तो आप वैसा भी कर सकते हैं। अब ये मैंने प्लेट में निकाल लिया था, एकदम बढ़िया से ये हो गया था। तो ये फिलिंग के ना छोटे-छोटे से लड्डू बना लेते हैं।
ऐसा करने से बाद में बहुत इजी हो जाता है इसको करना। तो जितनी आपको बनानी है उतनी बड़ी ले लें और थोड़ी सी फिलिंग अच्छे से ही हम करेंगे और जब ठंडा हो जाए तभी ये करें, क्योंकि गरम गरम में जो पूरियाँ हैं ना वो बनेगी नहीं। इसको कर लेते हैं। आटा हमारा बहुत अच्छे से सेट हो गया है, दस से पंद्रह मिनट लगे और इसको मैंने अच्छी तरीके से और मसल लिया। अगर आपका आटा हार्ड हो गया है तो उसको और थोड़ा सा पानी डाल के गीला कर लें, पर आटा जो है वो हार्ड नहीं होना चाहिए। आप थोड़ी सी लोई ली है, इसको हाथों से डैप करके इस तरीके से बड़ा कर दिया, क्योंकि आटे में इतना मोयन डला है तो इसमें परथन बिल्कुल नहीं लगाते हैं, चाहे तो थोड़ा सा तेल लगा सकते हैं। अब ये जो फिलिंग थी वो मैंने ले ली और उसके बाद इसको इस तरीके से जैसे आलू के पराठे फोल्ड करते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही इसको फोल्ड करना है फटाफट से। और ये अच्छी तरीके से अंदर चली गई और ऊपर का पोर्शन चाहे तो निकाल के अलग कर सकते हैं। अब हाथों से ही दबा दबा के इसको बड़ा करना है। पहले अच्छी तरीके से हाथों से दबा दें तभी इसमें बेलन लगाएं, नहीं तो क्या होगा ना कि फिलिंग जो है वो चारों तरफ फैल नहीं पाएगी। तो जब फिलिंग चारों तरफ हो जाए तभी इसको बेलें। अब इसका साइज़ चाहें तो बहुत बड़ा रखें, चाहे तो छोटा रखें और चाहे तो मीडियम रखें। इसका जो साइज़ है वो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग चॉइस के हिसाब से रख सकते हैं। को मैंने गर्म होने के लिए गैस में रख दिया है। अब इसको सेक देंगे। इसको पहले लो फ्लेम में धीरे धीरे सिकने देंगे। एक और मैं बना के आपको बता देती हूँ, दोनों ही तरीके हैं। इस तरीके से भी आप इसको बना सकते हैं। और जो कुछ लोग जो होते हैं ना, इसमें बेलन लगाते ही नहीं, इसको हाथ से डैप करते करते ही बिल्कुल पटे जितना बड़ा कर लेते हैं और एकदम पतली कर लेते हैं। तो वो भी एक तरीका होता है, अगर वैसा करना चाहें तो वैसे कर लें, नहीं तो ऐसे सारा का सारा आटा उठाएँ और हाथों से दबा के बस इसको गोल कर दें, ये भी एक तरीका होता है। और अगर आपका पट्टे में चिपक रहा है तो इसमें थोड़ा थोड़ा तेल या घी लगा लें, लेकिन इसमें परथन मत लगाएं। ऊपर से सूखा आटा या परथन लगाने से ये ख़राब हो जाती है और इसका टेस्ट भी बिगड़ जाता है, तो इस बात का ध्यान रखें। और ये ऐसे भी बहुत अच्छी लगती है, और अगर साइड से थोड़ी सी निकल भी रही है ना तो उससे टेस्ट इसका और ज़्यादा बढ़ जाएगा, कम नहीं होगा। तो कोई टेंशन नहीं अगर निकल भी रही है तो। तो एक साइड से अच्छे से सिक गई है, अब इसको पलट लेते हैं, पीछे से भी अच्छे से सेक लेते हैं। पहले अच्छे से सूखा सूखा सेकेंगे, उसके बाद इसमें लगाएंगे घी। ये जो है पूरन पूरी, ये हमेशा घी में ही सिकती है और घी से ही इसका अच्छा वाला टेस्ट निकल के आता है। तो इसी में इसको सेकेंगे और जैसे इसमें घी डाला ये अपने आप फूलना स्टार्ट हो जाती है। बहुत ही अच्छे से ये फूल जाती है, एकदम सॉफ्ट होती है। अगर आपको क्रिस्पी पसंद है तो आप इसको क्रिस्पी भी कर सकते हैं और अगर सॉफ्ट रखना चाहते हैं तो वैसे भी ये सॉफ्ट रहेगी। आप इसको बना के दो से तीन दिन तक खा सकते हैं। और अगर आप इसका जो मसाला है उसको फ्रिज में रख रहे हैं तो महीनों वो ख़राब नहीं होता। जब भी आपका मन करे निकाला और ये बना के और खा ली। एक बार में फिलिंग बना के रख ली, ये भी एक तरीका होता है। तो आगे से पीछे से इसको दबा दबा के अच्छी तरीके से मैं सेक रही हूँ। इसी तरीके से दूसरी भी सेक लूँगी। महाराष्ट्र में इसको ज़रूर खाया जाता है, लेकिन साउथ में भी ये बहुत ज़्यादा पसंद की जाती है। तो साउथ की भी ये बहुत ही फेमस डिश है। फटाफट से सारी सेक लेती हूँ। गणपति के टाइम तो बनती ही है, अभी महालक्ष्मी आने वाली है। तो महालक्ष्मी में महाराष्ट्र में इसके बिना लक्ष्मी माता की पूजा नहीं की जाती, ये प्रसाद में ज़रूर बनाई जाती है। तो अभी वैसे भी महालक्ष्मी आने वाली है, गजलक्ष्मी जिसे कहते हैं, तो उसमें प्रसाद में ज़रूर बना के देखिए अगर आप भी ये पूजा करते हैं तो। देखिए मैं आपको अंदर से बता देती हूँ, फिलिंग एकदम कोने तक भरी हुई है, एकदम टेस्टी ये फिलिंग बनी हुई है और खाने में बहुत ही टेस्टी है। इसके साथ आप घी, अचार कुछ भी ले लें, इसको ज़रूर ट्राई करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।